Welcome to हमारी Sarkari Naukari. तो आज जो है हम लोग एक नए अपडेट्स के साथ आए हैं। काफी अच्छा वैकेंसी है, बहुत ही जबरदस्त वैकेंसी है। तो मैं स्टार्ट करूंगा, उससे पहले जो है आप लोग जेनिक लर्निंग ऐप को गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लीजिए और हमारी Sarkari Naukari जिसपे ये जो वीडियो जा रही है आप इसे जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। इतना जबरदस्त वैकेंसी आया है कि आप एकदम खुश हो जाओगे आज, ठीक है। तो चलिए फिर आज का जो जॉब अपडेट्स है उसके बारे में हम आपको बताते हैं पूरा एकदम क्लियर में। ब्रॉडकास्ट BECIL में जो है वैकेंसी आया है, ठीक है, BECIL में Broadcast Engineering Consultant India Limited में आया है। वैकेंसी एडवर्टाइजमेंट नंबर जो है 131 है और अच्छे खासे पोस्ट है। और ये जो है आपका अप्रैल में आया है। सबसे पहली बात कि अप्रैल में ये वैकेंसी आया है, तो एकदम लेटेस्ट वैकेंसी है। तो चलो सबसे पहले हम लोग स्टार्ट करते हैं। अच्छा खासा वैकेंसी है, मजा ही आ जाएगा एकदम। तो Office Assistent पोजीशन क्या होना चाहिए, Office Assistent का जो है वो 200 वैकेंसी है, बहुत ज्यादा है ना। एज जो है 21 से 45 साल होना चाहिए। सबसे पहला Office Assistent के लिए जो है एज 21 से 45 साल का होना चाहिए। उसके बाद सेकेंड नंबर की बात करें अगर हम, तो एसेंशियल क्वालिफिकेशन कितना होना चाहिए, qualification graduation in any discipline from any recognised university, आपका ग्रेजुएशन होना चाहिए कहीं से भी। और सिलेक्शन क्राइटेरिया क्या होना चाहिए, दूसरा चीज और है, written test objective descriptive for general awareness के लिए होगा। फिर जो है current affair, English grammar और राइटिंग होगा। कंप्यूटर नॉलेज भी होना चाहिए। Computer knowledge test includes working knowledge of MS Office, Word, Excel and PowerPoint PowerPoint ये सब का भी आपको जानकारी होना चाहिए। तीसरा नंबर क्या है, all eligible candidate should qualifying typing test, ये तो मतलब होता ही है। 35 वर्क वर्ड्स पर मिनट दिया गया है, ये थोड़ा कम है, ठीक है, बाकी जगह ज्यादा रहता है। इन इंग्लिश फॉर इंग्लिश और 30 वर्ड्स जो रहेगा आपका हिंदी में रहेगा। Final selection will be done on the basis of personal interaction discussion, वो तो पर्सनल लास्ट में यानी कि इंटरव्यू होगा, उसके बाद जो है फाइनल सिलेक्शन आपका होगा, ठीक है। नेक्स्ट नेक्स्ट क्या है, data entry operator. Data entry operator 178 vacancy, मतलब समझ लो कि टोटल यहाँ 200 प्लस 178 378 वैकेंसी, ठीक है। यहां आते हैं अब क्वालिफिकेशन क्या है, twelfth, graduate in any discipline from any recognised university, same condition है कि ट्वेल्थ होना चाहिए, ग्रेजुएट होना चाहिए। सिलेक्शन क्राइटेरिया क्या है, all eligible candidate should qualifying typing test of, यहां पे आपको Data Entry Opertor के लिए स्पीड जो है सेम डब्ल्यू 35 इंग्लिश के लिए और 30 जो है हिंदी के लिए होना चाहिए, ठीक है। अब as per minimum wages rates of Delhi government, अब देखो यहाँ पे फी पर मंथ जो है ये ग्रेजुएशन मतलब दिल्ली के हिसाब से आपको दिया जाएगा वेजेस, ठीक है, यानी कि income as per minimum wages rates of Delhi government for ten plus two and graduate, तो इतना जो है आपको दिया जाएगा। नेक्स्ट का नेक्स्ट पॉइंट पे चलते हैं कि एक्चुअली है क्या इसमें और चीज, ठीक है।
तो यहां जो है selection will be made as per the prescribed norms and requirement of the job. No TDA will be, ये सब नहीं मिलेगा, टीएडीए नहीं मिलेगा, सब simple. Application must be submitted online only on the above post, ठीक है। आप कहां पे जाओगे इस फॉर्म को फिलअप करने के लिए, कहां जाएंगे? www.becil.com पे जाना और वहां पे आप फॉर्म को फिलअप करिएगा, ठीक है। तो ये जो है candidates are advised to view the BECIL website regularly after submitting their application. आप हमेशा चेक करते रहना, ये नहीं कि सो गए, ठीक है, सोना नहीं है, देखते रहना है। और successfully for notification updates. Candidate must review their application forms carefully before final submission. BECIL will not accept any request for changes to made in the information submitted by the candidates wrongly, ठीक है। ये हो गया लगभग जो है हर एक चीज मैंने आपको बता दिया। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट की बात करते हैं तो यहां पे क्लियर दिख रहा होगा आपको कि लास्ट डेट जो है इसका 25/4/2022 है। कितना तारीख है? 25/4/2022, यानी आप 25 तारीख तक इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हो। तो अच्छा खासा ये वैकेंसी आया है, सैलरी भी जो है अच्छा ही मिलेगा, इतना भरोसा रखिए, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट की बात करें तो ये एक फॉर्म है, ये पोर्टल है कि कैसे कैसे अप्लाई करना है, ठीक है। आपको www.becil.com पे जाना है, वहां पे आप इस फॉर्म को क्लिक करके भर सकते हैं। तो ये जो है लगभग ये जो जॉब अपडेट था आज का, ये आपका कंप्लीट होता है। जितना जानकारी देना था मुझे आपको मैं दे दिया, ठीक है। तो मिलते हैं एक नए अपडेट के साथ, और एकदम अच्छे से हमारी Sarkari Naukari को सब्सक्राइब करते रहिए, क्योंकि ये एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां पे आपको सबसे पहले जॉब अपडेट्स मिलता है। तो इस चैनल को जरूर शेयर करिए अपने दोस्तों को, अपने मित्रों को, अपने फ्रेंडों को। तो आप बोल रहे होंगे सर ये तीनों चीज तो एक ही है, ठीक है। तो आपको शेयर करिए हर जगह, और अच्छे से दोस्त लोग को बोलिए कि इस चैनल पे आइए, और कोई भी जॉब अपडेट्स के रिगार्डिंग हो तो आपको जरूर सबसे पहले मिलेगा। और कुछ अगर प्रॉब्लम हो तो आप कमेंट भी कर सकते हैं कमेंट सेक्शन में, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं एक नए वीडियो में। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।